लुधियाना के पंजाब कृषिव श्विद्याले में कारिक्रम का आयोजुन किया गया इस कारिक्रम में पंजाब विधानसबा के स्पीकर कुलतार सिंग संध्वा बतौर मुख्य अतिती शामिल हुए मीडिया से बाचित करते वे विधानसबा स्पीकर कुलतार सिंग संध्वा ने पराली के मुद्दों को लेकर कहा कि पराली नहीं जलाने को लेकर पंजाब सरकार के तरफ से किसानों को लगातार जागरू किया जा रहा है और जो किसान पराली नहीं जला रहे हैं उन सभी किसानों को पंजाब सरकार की तरफ से सम्मानित किया गया है उन्होंने पंजाब में महौल खराब करने वालों के मुद्दे पर भी प्रतिक्रिया दी और ये कहा कि जो पंजाब का महौल खराब कर रहे हैं उनके खिलाफ गिरफतारी जरूरी है पंजाब सरकार वल्लों भी सब्तों पहले शुरूरात विदान सब्सक्राइब कर रहे हैं उनके खिलाफ गिरफतारी जरूरी है